बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज हम LECTURE NO.2 study करेंगे MTH202 का, जिसका टॉपिक है TRUTH TABLES। आज हम TRUTH TABLES बनाना सीखेंगे। सबसे पहले आपको स्टेटमेंट नज़र आ रही होगी, हम इसको प्रोपोजिशन भी कहते हैं। निगेशन पी एंड क्यू। पहले हम इसके लिए TRUTH TABLE बनाएंगे। निगेशन पी एंड क्यू। सबसे पहले आपने ये देखना है कि आपके पास कितनी जो है ना स्टेटमेंट्स हैं, कितनी प्रोपोजिशंस हैं। तो यहाँ पे हमारे पास दो प्रोपोजिशन हैं, एक पी है और एक क्यू है, ठीक है। तो जब आपके पास दो प्रोपोगेशंस हों, सॉरी प्रोपोजिशंस हों, तो आप क्या करते हैं, टू की पावर एन लेते हैं, ठीक है, फार्मूला लगाते हैं। तो एन जो है ना वो बता रहा होता है कि आपके पास कितनी प्रोपोजिशंस हैं। यहाँ पे आपके पास दो थी तो टू की पावर टू इक्वल आ जाएगा फोर के, यानी कि टोटल आपके पास जो स्टेटमेंट बनी है ना टेबल में वो चार बनी है, ठीक है। रो वाइज आपके पास चार होंगी, ठीक है। तो देखिए पी एंड क्यू है, तो निगेशन पी लाने के लिए पहले हमारे पास पी का होना ज़रूरी है। पी और क्यू आप TRUTH TABLE बनाएंगे तो फर्स्ट वाला जो पी है ना आपको नज़र आ रहा है, इसमें दो ट्रू लेंगे हम, फर्स्ट वाले दो ट्रू और फिर दो फॉल्स लेंगे, ठीक है। आप कॉलम वाइज देखें, पी जो है दो ट्रू दो फॉल्स। क्यू क्या करते हैं हम, दो ट्रू दो फॉल्स लिए थे ना पी में, तो क्यू में एक ट्रू लेंगे एक फॉल्स, एक ट्रू एक फॉल्स। यहाँ तक तो हमारा टेबल बन गया। अब हमने देखना जो हमें कंडीशन दी हुई है, कंडीशन क्या दी हुई है, निगेशन पी। तो जो पी वाला आपके पास टेबल है ना, आपने इसका निगेशन लेना है, तो ट्रू को फॉल्स कर देना, फॉल्स को ट्रू। फर्स्ट वाले टू ट्रू थे ना, तो हमने उसको निगेशन पी में फॉल्स कर दिया, और लास्ट वाले टू फॉल्स थे तो उनको हमने ट्रू कर दिया, ठीक है। अब निगेशन पी लेना है एंड क्यू, यानी कि आपने फर्स्ट वाला जो है ना वो नज़र रखनी है निगेशन पी पे। ये फर्स्ट वाला कॉलम आपने लेना है और इसका एंड हमने ऑपरेशन अप्लाई करना है किसके साथ, क्यू के साथ। तो एंड कहता है कि जब आपके पास दोनों ट्रू हों तब ट्रू होगा, अदरवाइज फॉल्स, ठीक है। तो निगेशन पी एंड क्यू में देखें, आपने निगेशन पी और क्यू वाले टेबल को देखना है, कॉलम को देखना है, इन दोनों में कहाँ पे ट्रू आ रहा है। तो थर्ड लास्ट पे देखें आपके पास जो है ना वो सेकंड लास्ट में दो ट्रू आ रहे हैं, तो ये आपके पास ट्रू है और बाकी आपके पास सारे फॉल्स होंगे, ठीक है। नेक्स्ट टेबल देखें, negation P and bracket Q और निगेशन आर, ठीक है। तो इसको आपने अप्लाई करना है। मैं जिसको एंड और और पढ़ रही हूँ, एंड आपके पास कंजंक्शन होता है और और आपके पास डिसजंक्शन होता है। अब अगर आप गौर करें तो इस टेबल में आपके पास तीन जो है ना वेरिएबल्स यूज़ हो रहे हैं, पी, क्यू और आर, ठीक है। इसका मतलब है कि टू की पावर एन जो है वो इक्वल आएगा टू की पावर थ्री इक्वल्स टू एट, ठीक है। यानी कि आपके पास आठ जो है ना वो आपके पास कॉलम बनेंगे, कॉलम की जो है ना आठ आपके पास रोज़ बनेंगी। चार आपके पास पहले ट्रू होंगे और चार फॉल्स। पी में क्या होगा, चार ट्रू चार फॉल्स। क्यू में क्या होगा, दो ट्रू दो फॉल्स, दो ट्रू दो फॉल्स। और जो आर वाला आपके पास कॉलम आएगा इसमें एक ट्रू एक फॉल्स, एक ट्रू एक फॉल्स, इस तरह से आपके पास सीक्वेंस चलता जाएगा। अब आपने देखना है कि आपके पास जो कंडीशन इन्होंने बोला है उसमें ब्रैकेट में जो आ रही है ना वैल्यू, उसको हमने पहले सॉल्व करना होता है। तो ब्रैकेट में क्या आ रहा है, क्यू आर निगेशन आर। तो आपको क्या चाहिए, निगेशन आर चाहिए। तो आर से हम निगेशन आर निकालेंगे तो आर वाला जो हमारे पास कॉलम था उस कॉलम को आपने उल्टा लेना, यानी कि ट्रू को फॉल्स कर देना और फॉल्स को ट्रू कर देना है। ऐसे आपके पास निगेशन आर आ जाएगा। अब आपने डिसजंक्शन फाइंड करना है क्यू और निगेशन आर में। तो डिसजंक्शन का साइन आपको पता है वी होता है, ठीक है, वी हम कह लें, मैं आपके आसानी के लिए वी बोल रही हूँ, इसको हम आर कहते हैं। और की कंडीशन क्या होती है, आर कहता है कि अगर एक भी ट्रू आ जाए तो आपके पास टेबल में ट्रू आएगा। अब क्यू वाले टेबल को देखें और निगेशन आर वाले में, इन दोनों में फर्स्ट में देखें क्यू की ट्रू आ रही है और निगेशन आर की आपके पास फॉल्स आ रही है, तो एक भी ट्रू आ रहा है तो आपने ट्रू लगा देना, बाकी आपने फॉल्स लगा देने, ठीक है। तो बेहतर होगा कि आप साथ जो है ना इसको हल करें, अपने पास रफ कॉपी वगैरह ओपन करें और साथ साथ इसको समझें, साथ साथ मेन पॉइंट्स लिखते जाएं और जो है ना करें, ठीक है। अगर आपको ऐसे समझ नहीं आ रही तो आप मुझे बता सकते हैं, मैं बाकायदा हाईलाइट करके भी आपको जो है ना समझा दूंगी, ठीक है। फिर निगेशन पी आपको चाहिए, क्योंकि जब आपके पास क्यू और निगेशन आर आ जाएगा, ब्रैकेट वाला हिस्सा तो सॉल्व हो गया, अब आपको निगेशन पी चाहिए। स्टार्ट में देखें सबसे पहले निगेशन पी है क्वेश्चन में, तो वो हम क्या करेंगे, पी वाले को उल्टा देंगे सारी की सारी वैल्यूज़ को, यानी कि ट्रू को फॉल्स कर देंगे, फॉल्स को ट्रू कर दिया हमने। अब इन दोनों यानी कि आपके पास जो टेबल आ गया ना क्यू और निगेशन आर वाला और निगेशन पी वाला, इन दोनों में एंड ऑपरेशन अप्लाई करना है। और एंड कहता है कि दोनों ट्रू होंगे तो ही मैं ट्रू होऊंगा, अदरवाइज फॉल्स। तो सिर्फ लास्ट में देखिए दोनों ट्रू आ रहे हैं तो आपका लास्ट वाला ट्रू है, और आपके पास जो है ना थर्ड लास्ट भी दो ट्रू हैं और, अ, जो है ना वो फोर्थ लास्ट भी, तो ये आपके पास यहाँ पे तीन जगहों पे ट्रू आया है, बाकी सारे फॉल्स आएंगे, ठीक है। नेक्स्ट आपने ये वाली एग्जांपल खुद हाथ से हल करनी है और देखना है कहाँ पे आपको अगर प्रॉब्लम आ रही तो आप मुझसे डिस्कस कर सकते हैं, कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए आपके पास क्या आ रहा है, usage of or in English. English में हम और का इस्तेमाल कब करते हैं, कहते हैं in English language the word or is sometimes used in the inclusive sense. कि कहते हैं कि आप जो है ना वो English में और का इस्तेमाल हम किस सेंस में करते हैं, जब हम, अ, चॉइस होती है ना हमारे पास के पी और क्यू और बोथ, या पी हो सकता है या क्यू हो सकता है या फिर वो ये दोनों हो सकते हैं, ठीक है। तो एग्जाम्पल आप देख लें, कहते हैं I shall buy a pen और अ बुक। तो कह रहा है कि मैं ख़रीदूंगा या पेन ख़रीदूंगा या बुक, हो सकता है कि वो पेन और बुक दोनों ख़रीद ले, ठीक है। तो कहते हैं अबव स्टेटमेंट में क्या है, if you buy a pen और a book in both cases the statement is true. कहते हैं कि स्टेटमेंट ट्रू रहेगी, या आप पेन खरीदोगे या आप बुक खरीदोगे, कोई एक चीज़ तो खरीदोगे ना।
If you buy both pen and book the statement is again true. कहते हैं अगर आप एक भी खरीदेंगे तो बात दुरुस्त रहेगी, अगर आप दोनों खरीदना चाह रहे हैं दोनों भी खरीद लेंगे तो बात दुरुस्त ही होगी। Thus we say in the above statement we use or in inclusive sense. कहते हैं इसलिए हम इसको इंक्लूसिव सेंस में इस्तेमाल करते हैं। या तो हो सकता है कि एक चीज़ हम इन दोनों में से सेलेक्ट करें, या हो सकता है हम दोनों कर लें। तो यही बात है, यहाँ हो सकता है कि कोई एक ट्रू हो, यानी दोनों ट्रू भी होंगे तो, तो तब भी आप स्टेटमेंट जो है ना वो ट्रू कंसीडर कर सकते हैं। दूसरे वर्ड में क्या कहते हैं, the word or is sometimes use in the exclusive sense. कहते हैं आप इसको एक्सक्लूसिव सेंस में भी इस्तेमाल करते हो। उसका क्या मतलब है, हो सकता है पी हो या क्यू हो, लेकिन दोनों ना हो, ठीक है। आगे हम डिटेल से ना इसको देखते हैं। यहाँ पे भी देखें, कहते हैं tomorrow at nine I will be in Lahore और इस्लामाबाद। कहते हैं नौ बजे ना मैं या लाहौर होऊंगा या इस्लामाबाद। ये आपको अच्छी एग्जांपल है एक्सक्लूसिव सेंस में समझने के लिए। देखिए ना, आपके पास यहाँ हो सकता है नौ बजे बंदा लाहौर हो, वो हो सकता है वो इस्लामाबाद हो, लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं है कि एक ही टाइम पे यानी कि नौ बजे दोनों टाइम दोनों जगहों पे ना वो पर्सन मौजूद हो, यानी कि नौ बजे यहाँ वो लाहौर होगा या इस्लामाबाद। ऐसा नहीं हो सकता कि वो लाहौर और इस्लामाबाद में एट अ टाइम मौजूद है, ठीक है। तो ये एक्सक्लूसिव और की जो है ना वो एग्जाम्पल है, ठीक है। अब एक्सक्लूसिव और जो है ना उसके लिए आप क्या साइन इस्तेमाल करते हैं, यहाँ पे आपको नज़र आ रहा होगा when or is used in its exclusive sense the statement P or Q means P or Q. वही बात जो मैंने ऊपर बता दिया है, एक्सक्लूसिव और का मतलब ये होगा या फिर पी या क्यू, लेकिन दोनों एट द सेम टाइम नहीं। तो आप इसके लिए जो है ना वो सर्कल में प्लस का साइन इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। पी और क्यू में आपको ना एक्सक्लूसिव और का साइन नज़र आ रहा होगा, जिसको हम पी एक्स और क्यू भी कहते हैं, ठीक है। ट्रूथ टेबल इन्होंने आपको बता दिया है कि जब दोनों ट्रू होंगे तो फॉल्स आएगा। यही बात हमने पीछे स्टडी की और इसको समझा कि उन्होंने कहा कि भाई एक बंदा जो है ना दोनों दो दो मुख्तलिफ जगहों पे एक ही टाइम मौजूद नहीं हो सकता, यानी कि कंडीशन दोनों ट्रू हों तो फॉल्स, ठीक है। अगर दोनों कंडीशंस फॉल्स हैं तब भी फॉल्स, बाकी जो है ना वो कंडीशंस ट्रू, ठीक है। या ट्रू ट्रू फॉल्स हो तो ट्रू, फॉल्स ट्रू हो तो भी ट्रू, यानी कि अगर दोनों स्टेटमेंट्स ट्रू हो जाएं तब भी फॉल्स और दोनों स्टेटमेंट फॉल्स हो जाएं तब भी फॉल्स। ये एक्सक्लूसिव और की डेफिनेशन है। आपने इसके कॉन्सेप्ट को अच्छे से क्लियर करना है। होप सो आपको समझ आ रही होगी साथ साथ। फिर आपको एग्जांपल दे दी भाई, ट्रूथ टेबल दे दिया, बहुत ईजी है, आपने इसको करना है और ये आपका जो है ना वो लॉन्ग में आ जाता है, मतलब कि आता ही है, ट्रूथ टेबल बनाना होता है आपने। तो ये मुफ्त के नंबर है, अगर आपको समझ आ जाए तो बहुत आसान कॉन्सेप्ट है इसका। इसमें पी और Q and negation P and Q है, तो सिंपल क्या करना है आपने, पहले ब्रैकेट वाला हिस्सा सॉल्व करना है, पी और क्यू करें, उसका आंसर लाएं और उसके बाद क्या करें, निगेशन पी और क्यू ला के उसका ले लें निगेशन, फिर इन दोनों टेबल्स में एंड का ऑपरेशन परफॉर्म कर लें तो आपके पास सोल्यूशन आ जाएगा।
उसके बाद आ जाते हैं आपके पास पी एक्सॉर क्यू जो है वो किसके इक्वल होता है। अच्छा ये बस आपने जो है ना देख लेने, ये इतना कोई इंपॉर्टेंट नहीं, इस तरह से आता नहीं होता, तो बस आपने कॉन्सेप्ट अपने क्लियर रखने हैं। क्या कहा इन्होंने, कहा ये जो स्टेटमेंट है ना आपके पास फाइनल रिजल्ट देखें, पी और क्यू एंड निगेशन पी और निगेशन क्यू के इक्वल है, ठीक है। जब आप सॉल्व करेंगे तो एक्सॉर के आंसर के इक्वल आएगा, बस ये बात इन्होंने बोली है। उसके बाद यहाँ पे जो लॉजिकल इक्विवेलेंस है ना, इसमें ये कहते हैं कि जब आप निगेशन निगेशन पी का लेंगे तो वो पी के इक्वल आएगा, यानी कि देखें ना दो दफ़ा नॉट आ रहा है, नॉट नॉट पी, तो वो किसके इक्वल होगा, पी के। सिंपली कह लें निगेशन निगेशन को कट कर देता है तो आपके पास पी ही आंसर आ जाएगा। यहाँ पे इन्होंने ना डबल निगेशन को सॉल्व भी करके बताया हुआ, पी है ना, पी आपके पास एक ही स्टेटमेंट है, ट्रू या फॉल्स आएगी, आप उसका उल्ट ले लो, निगेशन कर लो, ट्रू फॉल्स हो जाएगा, फॉल्स ट्रू हो जाएगा। अगर अब अगेन इसी निगेशन का दोबारा निगेशन लेंगे तो फॉल्स ट्रू हो जाएगा, ट्रू फॉल्स। इसमें अब देखें पी और निगेशन निगेशन पी जो है ना वो डबल निगेशन, ये दोनों सेम आंसर आ रहे हैं, तो ये इन्होंने बात की हुई है सिंपली। जैसे आपने शायद ट्रांसपोज वाले क्वेश्चन किए हों तो क्या होता था कि अगर आप एक ट्रांसपोज का अगेन ट्रांसपोज ले जाएं तो वो उसी वैल्यू के इक्वल आ जाता है जो कि सिंपल वाली वैल्यू होती है, ठीक है। फिर आगे इन्होंने ये बताया हुआ है, एग्जांपल दी हुई है सिंपल फॉर्म के, it is not true that I am not happy, दोनों नॉट थे ना, तो इट इज़ नॉट ट्रू तो आई I am not happy, तो पी आप लेट कर लें आई एम हैप्पी, तो निगेशन पी क्या हो जाएगा, आई एम नॉट हैप्पी, तो निगेशन निगेशन पी क्या होगा, it is not true that I am not happy, ये ये दुरुस्त नहीं है कि मैं खुश नहीं हूँ, तो इसका मतलब है कि ये अगर नहीं दुरुस्त कि मैं खुश नहीं हूँ, इसका मतलब है मैं खुश हूँ, ठीक है। तो इस तरह से ये एग्जाम्पल दी हुई है, सिंपल से क्वेश्चंस हैं, बहुत ईजी हैं, आप बस अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर रखें। नेक्स्ट भी ये बताया हुआ है, अच्छा इक्वल होने में और इक्विवेलेंट होने में ना वो फ़र्क होता है। इक्वल क्या कहता है, इक्वल कहता है कि आपके पास जो है ना लेट सपोज के वैल्यूज़ हैं वन टू थ्री फोर, ये एक सेट में है, और बी वाला जो सेट है उसमें भी वन टू थ्री फोर है। अगर सेम वैल्यूज़ हो ना बिल्कुल ही और उनकी तादाद भी सेम हो तो वो होता है इक्वल। इक्विवेलेंट का ये मतलब नहीं होता। इक्विवेलेंट का मतलब होता है कि जो है ना वैल्यूज़ चेंज हो सकती हैं लेकिन उनकी जो काउंटिंग है ना, तादाद है, वो सेम रहनी चाहिए, ठीक है। ये बस आपको बताने था इक्विवेलेंट और इक्वल में क्या फ़र्क होता है। अब आपने इस टेबल को फिर से सॉल्व करना है। देखें जब आपने इन दोनों निगेशन पी एंड क्यू और negation P and negation Q किया तो ये दोनों के आंसर सेम नहीं आए। फर्स्ट वाली जो देखें ना निगेशन पी और क्यू, मैं आप सेकंड लास्ट वाले कॉलम की बात कर रही हूँ, इसमें क्या है फॉल्स ट्रू ट्रू ट्रू, जबकि निगेशन पी और निगेशन क्यू जब आपने सॉल्व किया तो उसमें क्या आया है, तीन फॉल्स है, लास्ट वाली ट्रू है, तो एंड वाली बस दो जो है ना वो रो आपके पास जो है ना वो ट्रू आई है, एंड वाली रो, बाकी आपके पास कोई भी मैच नहीं कर रही, ठीक है। कहते हैं different truth values in row two and three, row two और थ्री अगर आप देखें तो इनके जो है ना वो वैल्यूज़ डिफरेंट है, सेम नहीं है, तो ये इक्वल नहीं भी होते। अच्छा, आपने डी मॉर्गन्स लॉ पढ़े होंगे, अमूमन ये जो है ना आप एट नाइन क्लास में जो है ना आपको ज़ुबानी याद करवाए जाते हैं नाइन क्लास में।
स्टूडेंट्स को डिमॉर्गन्स का क्या लॉ होता है। तो यहाँ पे ना बस ए बी वहाँ पे इस्तेमाल करते थे, यहाँ पे क्या है, वहाँ पे ए बी कॉम्प्लीमेंट होता था और यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट की जगह क्या है, निगेशन का साइन है, ठीक है। तो आपने क्या करना है, निगेशन पी एंड क्यू है ना, तो ये किसके इक्वल है, निगेशन पी और निगेशन क्यू, यानी कि एंड की जगह और लगा देना और और जब आएगा तो उसकी जगह एंड लग जाना है। बस ये सिंपल सी दो जो है ना स्टेटमेंट्स है। एंड में क्या हुआ है, निगेशन पी एंड क्यू किसके इक्वल है, निगेशन पी और निगेशन क्यू के, और जब निगेशन पी और क्यू आया तो वो किसके इक्वल है, negation P and negation Q के, ठीक है। बस आपने फिर इसको प्रूव करना है। तो प्रूव कैसे किया भाई, यहाँ पे टेबल जो है ना वो आपको बनाना पड़ेगा। तो टेबल आपने बनाना है, फाइंड करना है निगेशन पी एंड क्यू किसके इक्वल आएगा, negation P and negation Q के, ठीक है। दोनों बिल्कुल सेम टेबल आ रहे हैं, इसका मतलब है कि सेम ट्रुथ वैल्यूज आपको फाइंड हो रही हैं। नेक्स्ट एप्लीकेशन है कुछ given negation for each of the following statements at the fan is slower और इट इज़ वेरी हॉट। अच्छा, और आपने याद रखना है, और जो है वो आपके पास डिसजंक्शन होती है एंड आपके पास कंजंक्शन होती है। तो इसका सोल्यूशन क्या बनेगा निगेशन में, द फैन इज स्लो इन्होंने कहा ना, तो हम कह देंगे the fan is not slow and it is very hot, it is not very hot, simple. Negation में किया तो नॉट लगाना है बस। Akram is unfit, Akram is not unfit, and था तो उसकी जगह और कर दें, और था तो उसकी जगह एंड कर दें, तो ये निगेशन जो है ना वो कन्वर्ट हो जाएंगी। सलीम इज इंजर्ड इन्होंने कहा था, आंसर में क्या है, सलीम इज नॉट इंजर्ड, ठीक है। नेक्स्ट देखें इनइक्वालिटीज डी मॉर्गन लॉ में क्या कहती हैं। Use De Morgan law to write the negation of, अगर हम कहते हैं कि जो वैल्यू है ना एक्स की वो माइनस वन और फोर के दरमियान लाई कर रही है कुछ रियल नंबर्स के लिए, तो आप इसको क्या कहेंगे कि जो एक्स जो है वो माइनस वन से या जो एक्स है वो फोर के इक्वल है या फोर के जो है ना वो फोर से छोटा है। तो इनडायरेक्टली हम ये कह रहे हैं कि एक्स जो है वो बड़ा है माइनस वन से और जो एक्स है ना एंड एक्स जो है वो छोटा या बराबर आएगा फोर के, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने और की कंडीशन को एंड में कन्वर्ट किया है सिंपली। आप एक दफ़ा ध्यान से देखें, आपको समझ आ जाएगी मैं क्या कह रही हूँ। यही था भाई इधर ये कॉन्सेप्ट, और ये इतना खास इंपॉर्टेंट भी नहीं है, ठीक है, आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। फिर आपके पास जो है ना वो आ जाता है एक्सरसाइज में, आपने इसको प्रूव करना है, सिंपल है, आपने इनका ट्रुथ टेबल एक्सरसाइज आपने खुद से करनी है, ठीक है, इसकी प्रैक्टिस करें रफ कॉपी पे। टोटोलॉजी का कॉन्सेप्ट आ जाता है। टोटोलॉजी क्या होती है? A tautology is a statement form that is always true regardless of the truth values of the statement variables. कहते हैं कि आप इसको टी से रिप्रेजेंट करते हैं, पहली बात। दूसरी बात ये कि जब आप फाइनल आंसर निकालते हो ना स्टेटमेंट्स को हल करके, प्रोपोजिशंस को, तो क्या आना चाहिए, सारी के सारे जो है ना कॉलम की वैल्यूज़ ट्रू होनी चाहिए। जब कॉलम की सारी वैल्यूज़ ट्रू आ जाएं, फाइनल आंसर ट्रू आ जाए सारा का सारा, वो टोटोलॉजी होता है। अब यहाँ पे पी था ट्रू और फॉल्स, निगेशन पी क्या है? फॉल्स और ट्रू। जब आपने पी और निगेशन पी फाइंड किया तो क्या आया? दोनों ही ट्रू आ गए, तो यहाँ पे स्टेटमेंट ट्रू हो जाती है, ठीक है, टोटोलॉजी है। कॉन्ट्रडिक्शन जो है ना वो ऑपोजिट होता है टोटोलॉजी का, यानी कि जब स्टेटमेंट्स फॉल्स आ जाएं तो वो कॉन्ट्रडिक्शन होता है। A contradiction is a statement form that is always false, जो कि हमेशा फॉल्स होती है। जब पी और आपने एंड निगेशन पी फाइंड किया तो दोनों का आंसर क्या आया? फाइनल आंसर दोनों फॉल्स आए, तो इसका मतलब है कि ये आपके पास कॉन्ट्रडिक्शन है। तो इसके बाद देखिए लॉजिकल इक्विवेलेंस आ जाती हैं इन्वॉल्विंग टोटोलॉजी। अगर आप अच्छा यहाँ पे जो है ना ये प्रूव करने के लिए आपको दो मिनट भी नहीं लगते, आपको रफ रफ पेजेस वगैरह मिलते हैं ना, शीट्स वगैरह मिलती हैं, आपने फ़ौरन से जो है ना इसको फाइंड कर लेना है। पी वाला कॉलम ले, पी ट्रू और फॉल्स होता है, और ट्रू वाला जो आपने लेना है कॉलम, इसमें दोनों ही ट्रू आने हैं। फिर इनमें क्या ऑपरेशन जो इन्होंने बोला मैंने फ़ौरन से परफॉर्म करें और आप उसका आंसर बता दें, ठीक है। पी एंड टी था ना, तो हम देखा जब दोनों ट्रू हो तो ट्रू आता है, यहाँ पे ट्रू है बाकी फॉल्स है, तो यहाँ पे आपके पास क्या आ रहा है? ट्रू और फॉल्स आ रहा है। कहते हैं in the above table the entries in the first and last columns are identical, so we have the corresponding statement from the logical equivalent that is in क्या इस पूरी स्टेटमेंट का ये मतलब है कि आप देखें इसका जो आंसर है ना पी एंड टी का, वो पी वाला आंसर ही आ रहा है, यानी कि पी एंड टी किसके इक्वल है? पी वाले टेबल के। तो ये सिंपल सा इसका जो है ना आंसर था। uh, ये भी आपने देख लेना कॉन्ट्रडिक्शन में क्या होता है, जब आप पी और सी, सी कहते हैं कॉन्ट्रडिक्शन को, दोनों यानी कि फॉल्स स्टेटमेंट्स लेते हैं, तो इन दोनों का जब आप इंटरसेक्शन फाइंड करेंगे तो आपके पास फॉल्स वाला आंसर आएगा, यानी कि वो कॉन्ट्रडिक्शन के इक्वल ही आएगा, ठीक है। आगे एक्सरसाइज आपने इसको सॉल्व करना है। फिर आपके पास आ जाता है भाई टेबल, ये सारी की सारी आपको इन्होंने एंट्रीज खुद दी होंगी, गिवन किया होगा सारा का सारा सवाल, आपने इसका फाइनल आंसर निकाला। देखें टी के इक्वल आ रहा है, यानी कि ये टोटोलॉजी है, आपने बस ये बता देना है। नेक्स्ट इन्होंने जो दिया है आपको टेबल, इसका आपने टेबल बनाना है और देखना है सारे आंसर अगर फॉल्स आ रहे हैं तो वो कॉन्ट्रडिक्शन है। और देखें इसके सारे के सारे लास्ट वाले जो टेबल है ना उसके कॉलम के सारे के सारे लास्ट वाला कॉलम सारा का सारा फॉल्स है, तो ये कॉन्ट्रडिक्शन है। फिर आ जाते हैं आपके पास लॉ ऑफ लॉजिक्स आ जाते हैं। कम्यूटेटिव लॉ क्या कहते हैं, आपको शुरू से नाइन टेंथ क्लासेस में भी ना कम्यूटेटिव लॉ वगैरह जो है ना सारे एसोसिएटिव लॉ, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, ये सारे पढ़ाए जाते हैं। तो कम्यूटेटिव लॉ क्या कहता है, जितना हिस्सा लेफ्ट हैंड साइड पे ना उतना ही राइट हैंड साइड पे है। सिंपल आसान लफ्ज़ों में आपको समझाने के लिए कह रही हूँ। जैसे पी इंटरसेक्शन क्यू है या पी एंड क्यू है वो इक्वल किसके आएगा, क्यू एंड पी, यानी कि सिर्फ पोजीशन चेंज करने से कोई फ़र्क नहीं आता, आंसर आपके पास सेम आएंगे। पी और क्यू ले रहे हैं तो क्यू और पी ले लें, डजेंट मैटर, ठीक है। एसोसिएटिव लॉ क्या कहता है, एसोसिएटिव लॉ कहता है भाई ब्रैकेट्स लगानी है। पहले वाले में देखें इन्होंने पी एंड क्यू के साथ लगा दिया ब्रैकेट, और इक्वल के दूसरी साइड पे देखें क्यू एंड आर के साथ लगा दिए हैं, यानी कि एसोसिएटिव कहता है ब्रैकेट्स आती हैं आपके पास लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड में, सिर्फ ब्रैकेट्स का फ़र्क आता है, आंसर आपके पास बिल्कुल सेम आते हैं।
डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ है ना, तो डिस्ट्रीब्यूट से जो है ना वहाँ से समझ आ रही है कि पी जो है ना वो डिस्ट्रीब्यूट होगा एक दफ़ा क्यू के साथ और एक दफ़ा पी डिस्ट्रीब्यूट होगा आर के साथ, ठीक है, पी और क्यू, पी और आर, ठीक है। तो आइडेंटिटी से ही पता चल रहा है कि आप कुछ भी कर लें, आप उसमें टेबल में ट्रू करें ऐड या फॉल्स ऐड करें, आंसर में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आंसर वही रहेगा जो था। तो पी एंड टी भी लें वो भी पी के इक्वल आता है, पी और आप कॉन्ट्रडिक्शन सी ले लें तो वो भी पी के इक्वल आएगा। अच्छा, अब आप कहेंगे हम इसको कैसे याद करें, ये बड़ा मुश्किल लग रहा होगा। तो भाई आप इस तरह से कर सकते हैं कि पेपर में अगर आ जाए आपसे जो है ना एम सी क्यूज़ के तौर पर भी आ जाता है, आप फ़ौरन से टेबल बनाएं, ठीक है, अपनी रफ शीट पे टेबल बनाएं, देखें क्या आंसर आ रहा है, फ़ौरन से वो वाले सर्कल को आप टिक कर दें, ठीक है। निगेशन लॉ क्या कहता है, निगेशन कहती है भाई, निगेशन नॉट को कहते हैं। जब आप पी और निगेशन पी लेंगे तो वो ट्रू के इक्वल आएगा, आप पी और निगेशन पी और निगेशन पी लोगे एंड निगेशन पी लोगे तो वो कॉन्ट्रडिक्शन के इक्वल आएगा। ये भी आपने सॉल्व कर लेना है, सिंपली हल हो जाएगा, ठीक है। फिर हमने ये डबल निगेशन पढ़ा था कि नॉट निगेशन निगेशन पी आ जाए तो वो पी के इक्वल होता है। अम, उसके बाद आता है आई आई आइडेम, अब इसको आप खुद पढ़ लीजिएगा, मेरी ज़ुबान पे जो है ना ये लफ्ज़ नहीं चल रहा, ठीक है। तो ये आपके पास पी के इक्वल ही आएगा, ठीक है। डी मॉर्गन्स लॉ देख लें आप, डी, डी, ये भी हमने पढ़ा कि निगेशन पी एंड क्यू है तो निगेशन पी के साथ लैदा होगा और निगेशन क्यू के साथ लैदा होगा, तो सिर्फ साइन का फ़र्क आएगा। निगेशन एंड है ना तो वो और में कन्वर्ट हो जाएगा, और है वो एंड में कन्वर्ट हो जाता है। ये डी मॉर्गन्स लॉ था। फिर यूनिवर्सल बाउंड लॉ वो क्या कहता है आपको कि पी का आप और टी के साथ लेंगे तो टी के इक्वल आएगा और पी एंड आप कॉन्ट्रडिक्शन लेंगे तो वो सी के इक्वल ही आएगा, ठीक है। अब्जॉर्प्शन लॉ क्या कह रहा है कि आप पी और पी एंड क्यू लेंगे तो वो पी के इक्वल आएगा। आपने बेसिकली ये करना है भाई, सिंपली ये जो लेफ्ट हैंड साइड है ना इसका छोटा सा टेबल बनाए, आंसर निकाल लें भाई, ये ऐसे ही आपके हल हो जाते हैं। निगेशन ऑफ टी, वैसे आपको स्पेसिफिकली नहीं वो पूछते हैं कि भाई इतनी प्रॉपर्टीज़ और उन सबको हम लिख के दिखाओ आप, ठीक है। Negation of T and C क्या कहते हैं, जब आप निगेशन लेते हो ना ट्रू की तो वो कॉन्ट्रडिक्शन के इक्वल होती है और जो निगेशन आप सी लेते हो वो टी के इक्वल आती है, ठीक है। तो यहाँ से आपका जो है ना लेक्चर मुकम्मल हो गया है और ये आइडेम्पोटेंट लॉ था, ठीक है। तो ये आपने जो है ना देख लेना। तो होप सो आपको आज का लेक्चर पसंद आएगा। अगर आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अ, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।